Hello friends, triple five Shakti channel में एक बार फिर से मैं रत्ना आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि twinflame journey में manifestation या फिर kala jadu इफ़ेक्ट करता है कि नहीं। आपने देखा होगा फ्रेंड्स कि बहुत सारे लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में बताते हैं। अक्सर आपने सुना तो होगा कि twinflame journey में manifestation काम नहीं करता, लेकिन आपने बाहर बहुत सुना होगा लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में और वो आपने सच होते हुए भी देखा होगा कि हाँ वो सच में काम करता है। तो ये डेफिनेटली सच है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन यानी manifestation काम करता है, लेकिन वो twinflame journey में काम नहीं करता है। तो चलिए समझते हैं कि कैसे। आप सुनते होंगे अक्सर कि हम अपने ट्विन को मैनिफेस्ट करते हैं, हम ट्रू लव को मैनिफेस्ट करते हैं, तभी हमारा ट्विन हमारी लाइफ में आता है। आपके दिल के अंदर ये इच्छा होती है कि कोई मेरा ऐसा पार्टनर हो जो सिर्फ मुझे लव करे, या फिर आपके अंदर ट्रू लव की डिज़ायर होती है बहुत ज़्यादा, आपको किसी और से कनेक्शन फील नहीं होता। बचपन से ही आपको बड़ा अजीब अजीब सा लगता रहता है कि कोई तो है मेरे लिए। तो हाँ, ये भी सही है कि आप ही ने अपने ट्विन को मैनिफेस्ट किया है, क्योंकि आप पहले से अपने ट्विन के साथ रह चुके हैं, तो वो डिज़ायर आपके अंदर पहले से रहती है, इस वजह से वो चीज़ मैनिफेस्ट हो जाती है। जब तक आपकी अवेकनिंग स्टार्ट नहीं हुई थी तब तक आपकी लाइफ में आपके थ्रू manifestation होता था। तब आप अगर लॉ ऑफ अट्रैक्शन लगाते तो आपका काम हो जाता और मैनिफेस्ट जो भी चीज़ करना चाहते वो हो जाती। लेकिन अवेकनिंग के बाद जब आप इस twinflame journey में आते हैं, जब आपका इनर वर्क स्टार्ट होता है, तब आप अगर अपने ट्विन को या किसी और चीज़ को मैनिफेस्ट करेंगे तो वो मैनिफेस्ट नहीं होता है। क्योंकि अगर लॉ ऑफ अट्रैक्शन लगा के या मैनिफेस्ट करके या kala jadu करके ही अपने ट्विन को हासिल करना है या फिर चीज़ें हासिल करनी है तो इनर वर्क तो बर्बाद हो जाएगा। फिर आप इनर वर्क क्यों करेंगे, खुद को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश क्यों करेंगे? आप किसी kala jadu करने वाले को या फिर किसी पंडित को या फिर किसी मैनिफेस्ट करने वाले इंसान को ही ढूंढेंगे कि कोई मुझे एक टेक्निक बता दे बस कि कैसे मैनिफेस्ट करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो twinflame journey को जानते समझते नहीं हैं। वो लोग आते हैं, मैम कोई ऐसी टेक्निक बता दीजिए मेरा प्यार मेरे पास वापस आ जाए। मैं उनको सीधा उल्टा भेज देती हूँ कि नहीं भैया, हम कुछ नहीं बता सकते, क्योंकि कोई आपको लव करता है कि नहीं करता है ये उसकी चॉइस है। आप लायक ही नहीं है प्यार पाने के तो कोई आपको लव क्यों करेगा? पहले लायक तो बनिए, मतलब इनर वर्क करके पहले लायक बनना पड़ता है। और जो ट्विन जर्नी में नहीं है वो भी कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत ब्यूटीफुल लड़की के पीछे पागल है, वो चाहते हैं कि कुछ ऐसी टेक्निक हो जाए manifestation कि मैं उसको मैनिफेस्ट कर लूँ और वो मेरे प्यार में पागल हो जाए। तो ऐसे लोगों से भी दूर रहिए और ऐसे लोगों को कभी भी कोई सजेशन नहीं देना चाहिए।
तो हम बात कर रहे थे कि ट्विन जर्नी में manifestation क्यों नहीं होता। जाहिर सी बात है कि ट्विन जर्नी में manifestation इसीलिए नहीं होता क्योंकि आपका सोल कॉन्ट्रैक्ट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट बनाया जाता है कि आपको इनर वर्क करके ही चीज़ें मिलेंगी। आप देखते होंगे कि इसमें manifestation भी काम नहीं करता। आप ये भी नोटिस करते होंगे कि गॉड के सामने आप कितना भी प्रार्थना कर लें, प्रे कर लें, उनके सामने रो लें, चीख चीख के कह लें कि मुझे चाहिए चाहिए चाहिए, लेकिन वो आपके आंसुओं से नहीं पिघलते, यानी वो भी आपको कुछ नहीं देते। और अगर आपने ट्राई किया हो कि आप इस जर्नी में आने के बाद कोई आ, मतलब कि व्रत भी रहते हैं कि मैं ये व्रत रह लूँ या वो व्रत रह लूँ तो मेरा ट्विन आ जाएगा वापस, तो वो भी नहीं होता है। आप अपने इश्यूज़ को हील करने के लिए व्रत रखेंगे वो सफल हो जाएगा। आप बाकी सारी चीज़ें अपने प्रॉब्लम्स को हील करने के लिए, अपना कोई ब्लॉक है उसको हील करने के लिए व्रत करेंगे या mantra sadhana करेंगे तो वो हील हो जाएगा। लेकिन आपके ट्विन फ्लेम को डायरेक्ट पाने के लिए अगर आपने किया कोई भी mantra sadhana, कोई manifestation, वो hundred and one percent God पूरा नहीं करेंगे। और कब तक नहीं करेंगे? जब तक आप
इनर वर्क करके हाई वाइब्रेशन में नहीं आ जाते।
अपने अंदर के सारे ब्लॉकेजेस को हील नहीं कर लेते, जब तक आप उस ट्रू डिवाइन लव को होल्ड करने के लिए डिज़र्विंग नहीं हो जाते, कैपेबल नहीं हो जाते, तब तक वो चीज़ आपको नहीं मिलेगी। कुछ ना कुछ ब्लॉकेज रहेगा ही। और कितना भी कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कितना भी आप ब्लॉकेज हील करने की कोशिश कर लें, जब तक वो पर्टिकुलर ब्लॉक हील होने का टाइम नहीं आया है तब तक वो गॉड हील भी नहीं करते हैं। और जब टाइम आ जाता है तो ऑटोमेटिक ऐसे सोर्स आपके अराउंड में बना दिए जाते हैं जिससे कि वो चीज़ आपका फिर हील हो जाता है। और अगर कुछ मैनिफेस्ट भी होता है तो बहुत छोटी-छोटी चीज़ें, अगर आपने बहुत ज़्यादा manifestation लगाया तो मान लीजिए एक नॉर्मल कॉल आ गया या फिर छोटा-मोटा मैसेज आ गया, लेकिन वो पर्टिकुलर हमेशा के लिए नहीं आएंगे आपके ट्विन फ्लेम। अगर आप उनको मैनिफेस्ट करके एक बार लेके भी आते हैं अपनी लाइफ में तो वो आएंगे और आपको ट्रिगर करके चले जाएंगे और आपको लगेगा कि खामखा मैंने इसको मैनिफेस्ट कर लिया या खामखा इसका मतलब कि मैसेज आ गया, ऐसा लगेगा आपको। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस जर्नी में reunion का एक ही दवाई बनाई गई है, वो है इनर वर्क, खुद को ट्रांसफॉर्म करना। जब आपके अंदर कुछ अच्छी चीज़ें जो गॉड आपको सिखाना चाहते हैं, जैसे कि फियरलेस होना, गिल्ट नहीं रखना, सेल्फ लव करना और ख़ुद की रिस्पेक्ट करना, ये सारी चीज़ें जब तक आपके ब्लड में नहीं आ जाती, जब तक आपके आदतों में नहीं आ जाती, समझ लीजिए कि गॉड एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे वो इनर वर्क। जब आपके ब्लड में आ जाएगा, आपके आदतों में शामिल हो जाएगा, तब समझ लीजिए कि वो इनर वर्क हो गया है। उसके बाद भी टेस्ट होते हैं और वो टेस्ट अगर आपने पास कर लिया तो समझ लीजिए कि हाँ, अब ये सारी चीज़ें आप सीख चुके हैं। और इसी के अकॉर्डिंग आपका पार्शियली reunion या छोटा-मोटा जो भी reunion है या जो भी गिफ्ट्स आपको मिलना है, जो भी अबंडेंस आपको मिलनी है, इसी के अनुसार मिलते हैं। मतलब आपने अपने कोई ब्लॉकेजेस हील कर लिए या फिर अपने अंदर कोई चीज़ अपनी आदतों में शामिल कर ली, कुछ बढ़िया सा इनर वर्क करके आपने अपने आप को थोड़ा सा इवॉल्व कर लिया, उसी के अकॉर्डिंग जितना आपने अपने ऊपर काम किया उसी के अकॉर्डिंग आपको अबंडेंस, आपको खुशियाँ, आपके डीएम के कॉल मैसेजेस या कुछ भी मिलते हैं।
ठीक है, तो आपको अगर लगता है कि manifestation से ये मिला है तो नहीं। तो अब बात करते हैं kala jadu के बारे में। kala jadu जो होता है twinflame journey में, ट्विन फ्लेम्स तो नहीं करते, लेकिन अक्सर ट्विन फ्लेम्स के ऊपर हो जाता है, कोई कर देता है। जैसे कि मेरे पास ऐसे कई केस आए हैं जिसमें फेमिनाइंस परेशान थी क्योंकि उनके डीएम पे kala jadu किया गया था। और कौन kala jadu? एक केस में तो उनके घर वा-, घर वाले ने ही कराया था kala jadu। मतलब रिलेशन था इन दोनों का, प्यार था, और उनकी मदर को पसंद नहीं था कि ये इस लड़की के साथ शादी करे या इससे प्यार करे, तो उनकी मदर ने ही अपने बेटे पे जादू करवा दिया कि ये बेटा मेरे बस में रहे, उसके पास ना जाए। तो ऐसे ऐसे केसेस भी आते हैं, आपको पता है। kala jadu और निगेटिव एनर्जी से ट्विन फ्लेम्स को बहुत ही जल्दी अफेक्ट किया जा सकता है। आपको पता है क्यों? क्योंकि वो लोअर वाइब्रेशन में होते हैं, वैसे भी उनके ऊपर डीमंस अटैक वगैरह होते हैं,
तो इन सब चीज़ों का इफ़ेक्ट बड़ा जल्दी उन पे हो जाता है। तो अक्सर ऐसा होता है कि आसपास के जैसा माहौल हो, अगर ट्विन फ्लेम ने किसी ऐसे माहौल में जन्म ले लिया कि उसके आसपास घर वाले या फैमिली कुछ आस पड़ोस के लोग बड़ा kala jadu वगैरह करते हैं, तो वो उसको उसके इफ़ेक्ट में वो आ जाता है। और कुछ लोग तो अपने मतलब और फ़ायदे के लिए इंटेंशनली करवा देते हैं।
तो ऐसा कुछ करवाया भी जा सकता है जिसकी वजह से ट्विन फ्लेम्स का दिमाग जैसे कि ब्लॉक हो जाए, या उसका जो इनर वर्क है वो ठीक से ना हो, उसको मेडिटेशन में मन ना लगे, या वो अच्छे से इनर वर्क ही ना कर पाए, या उसका जो डीएम है उससे बिल्कुल मूव ऑन ही कर जाए, बिल्कुल वो किसी अलग ही दुनिया में हो, मतलब बिल्कुल इसको पहचान ही ना पाए अपने ट्विन को। तो ऐसे ऐसे कई सारे केस डीमन अटैक की वजह से और kala jadu की वजह से होते हैं। ऐसे केस देखे हैं मैंने। लेकिन ये जो केसेस हैं वो सिर्फ ट्विन फ्लेम में तीन से चार परसेंट लोगों को, को ही होते हैं। अभी आप मेरी ये वीडियो सुन रहे हैं तो आप ये मत समझ लीजिएगा कि मैं मेरे, मेरा मेडिटेशन में मन नहीं लग रहा है या मेरा डीएम नहीं आ रहा तो मेरे डीएम पे kala jadu है, नहीं। सिर्फ तीन से चार परसेंट लोगों में ऐसा होता है, और जब ऐसा होता है तो उसके सिम्टम्स बहुत ज़्यादा गॉड दिखाते भी हैं आपको। ऐसा नहीं है कि आपको पता नहीं चलेगा, आपको पता चलेगा। गॉड आपको कई बार साइन देंगे कि हाँ कुछ ऐसे है, कुछ kala jadu या फिर कुछ निगेटिव एनर्जी है जो ब्लॉक कर रही है आप दोनों के रिलेशन को। और वो जो साइन है वो कई तरीके के हो सकते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी वे में आपको समझा ज़रूर देंगे गॉड। तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसका भी सलूशन होता है, ये भी अंडर द डिवाइन गाइडेंस ही होता है। बस एक रीज़न होना चाहिए बस दोनों को एक दूसरे से मिलने से रोकने का, बस गॉड कोई भी रीज़न डाल देते हैं और ये भी ठीक हो जाता है समय के साथ। आप बस आपको थोड़ा सा ज़्यादा इनर वर्क करना पड़ता है इन सब केस में। इन सब केस में पहले निगेटिविटी रिमूव कराई जाती है, उसके बाद इनर वर्क करने पे ही कोई फ़ायदा मिलता है। तो ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाया ताकि आप सतर्क रहें। अगर कोई भी आपको ऐसी निगेटिव फीलिंग्स आती है कि ऐसा कुछ है तो उसमें आप सतर्क हो जाएं और चेक करा लें, और कम से कम उस निगेटिव एनर्जी को रिमूव पहले कराएं, उसके बाद फिर बाकी इनर वर्क पे फोकस करें।
और हाँ, ट्विन फ्लेम्स के बारे में अगर हम बात करें तो जो ट्विन फ्लेम्स होते हैं वो किसी पर kala jadu नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो कोई भी गलत काम करना उनको अलाउ ही नहीं होता है। जैसे वो twinflame journey में आते हैं, फिर अगर वो गलत काम करते हैं या वो उन्होंने किसी की डिसरिस्पेक्ट करी या कुछ भी ऐसा बुरा इधर उधर वाला काम किया, उनको खुद को सज़ा मिलनी शुरू हो जाती है, क्योंकि ये उनके असेंशन की जर्नी है। वो कोई भी ऐसे गलत काम नहीं कर सकते। गॉड हमेशा उनको फॉलो करते हैं या देखते रहते हैं, तो उनको खुद की सज़ा मिल जाती है। तो इस जर्नी में अगर आप हैं तो कभी किसी का बुरा ना सोचें, कभी ऐसे kala jadu वाले से ना मिले, उनसे दूर रहें।
और इस तरीके के निगेटिव लोगों से बहुत ज़्यादा बात भी नहीं करनी होती है, क्योंकि ये थोड़े ही टाइम में आपकी बहुत ज़्यादा एनर्जी शक कर लेते हैं बात ही करके।
और अब ये kala jadu जो होता है वो थोड़ा सा बड़ा वाला और छोटा वाला भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा सा kala jadu ही हो। कुछ ऐसी छोटी मोटी निगेटिविटी से भी लोग ब्लॉक कर देते हैं अक्सर कुछ चीज़ों को कि ये मतलब आगे ना बढ़ पाए, लाइक ऐसे करके। कभी-कभी आपने देखा होगा कि जो हमारे घर के ही लोग होते हैं आस पड़ोस के, वही करवा देते हैं, अपनी निगेटिविटी दूसरे के ऊपर डलवा देते हैं, उसके ऊपर कुछ निगेटिव एनर्जी छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से उसकी फिर ग्रोथ रुक जाती है या फिर कुछ प्रॉब्लम्स या, या हेल्थ में प्रॉब्लम्स लाइक ये सब होने लगता है। लेकिन आप टेंशन ना लें, अगर कुछ ऐसा होगा तो यूनिवर्स आपको साइन देंगे, वो चीज़ आपको फील होगी कि हाँ कुछ निगेटिविटी है।
ये वीडियो बनाने का मकसद आपको डराना नहीं है फ्रेंड्स, सिर्फ आपको इन चीज़ों के बारे में अवेयर कराना है।
ओके फ्रेंड्स, तो ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, जो भी नए आ रहे हैं चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे फ्रेंड्स। ओके बाय, ओम नमः शिवाय, ओम साई।